हेलो नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम लोग Practice Set 1 देखने वाले हैं। ये प्रैक्टिस सेट किस लिए है? तो ये प्रैक्टिस सेट आपका जो चौदह सितंबर को, चौदह सितंबर को जो आपका परीक्षा वीकली टेस्ट होने वाला है क्लास नाइन्थ के लिए, हिंदी का जो वीकली टेस्ट होगा हिंदी इंग्लिश का, उसमें हिंदी जो बुक है उसके लिए ये प्रैक्टिस सेट है। ओके, तो इस प्रैक्टिस सेट की मदद से आप लोग वहाँ पर अच्छे से अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं। इस विज्ञान को मत देखिएगा, ठीक है, वहाँ पर गलती से लिखा गया है, वो मिटा नहीं, मिटाए नहीं है। ओके सुनिए, तो यहाँ पर हम लोग टोटल सिक्सटीन क्वेश्चंस देखने वाले हैं। साथ ही साथ आपको एक और बात बतानी है, सुबह में, कल सुबह में हम लोग लाइव आएंगे, ठीक है। तो लाइव किस समय में आए इसके लिए हम पोल क्रिएट करेंगे जो व्हाट्सएप पे भी रहेगा और चैनल के कम्युनिटी टैब में रहेगा। तो जिस समय में ज़्यादा पोल रहेगा उसी समय में हम लोग लाइव आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन क्या है उसको पहले जान लेते हैं, उसके बाद जो भी बात है हम लोग वीडियो के लास्ट में करते हैं। ओके, तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, ल्हासा की ओर जो, ल्हासा की ओर जो पाठ है उसका लेखक का नाम क्या है? तो ल्हासा की ओर पाठ के लेखक का नाम क्या है? राहुल सांकृत्यायन, ठीक है। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और एक चीज़ आप लोग याद रखिएगा, जब भी आप लोग हिंदी या इंग्लिश का कहीं भी परीक्षा देने जा रहे हैं तो उसका जो चैप्टर है, कहानी है, तो उसके लेखक का नाम, कविता है तो उसके कवि के नाम आप याद करके जाइएगा, ठीक है, उससे पूछता ही पूछता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, दो नंबर क्वेश्चन है, राहुल सांकृत्यायन का मूल नाम क्या था? तो राहुल सांकृत्यायन का जो मूल नाम क्या था? केदार पांडे। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखिए तीन नंबर क्वेश्चन है, ल्हासा की ओर जो किस प्रकार का पाठ है? तो ल्हासा की ओर जो पाठ है किस प्रकार का है? यात्रा वृत्तांत। ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, ये देखिए चार नंबर क्वेश्चन है, ल्हासा की ओर पाठ के लेखक क्या कहकर भीख मांगते थे? तो क्या कहकर भीख मांगते थे? कुची कुची दया दया एक पैसा। कुची कुची का मतलब होता है दया दया एक पैसा, ठीक है। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ देखिए पाँच नंबर क्वेश्चन, लकरोड़ जाने के लिए करीब कितने हजार फीट की चढ़ाई चढ़नी पड़ती थी? तो लकरोड़ जाने के लिए करीब कितनी फीट की चढ़ाई चढ़नी पड़ती थी? सत्रह से अठारह हजार फीट, ठीक है। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये जो प्रैक्टिस सेट है इसमें केवल ल्हासा की ओर जो चैप्टर उसी से जो भी बहुविकल्पीय प्रश्न बनेंगे वो सब इसमें है, ठीक है। यहाँ देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन क्या है, लेखक राहुल सांकृत्यायन का सहपाठी सहयात्री कौन था? सहयात्री कौन था? सुमति। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सात नंबर क्वेश्चन देखिए, राहुल सांकृत्यायन ने किसका शास्त्र रचा? किसका शास्त्र रचा? घुमक्कड़ी। ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखिए आठ नंबर क्वेश्चन है, तिब्बत में सबसे खतरे की जगह को क्या कहते थे? तिब्बत में सबसे खतरे की जगह को क्या कहते थे? डांडे कहते थे। ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नौ नंबर क्वेश्चन है, राहुल सांकृत्यायन ने तिब्बत की यात्रा किस वेश में की थी? तो किस वेश में की थी? भिखमंगे के वक्त वेश में, ठीक है। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, दस नंबर क्वेश्चन देखिए। दस नंबर क्वेश्चन, लहासा की और पाठ में नमसे कौन थे? तो नमसे कौन थे? बौद्ध भिक्षु। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, सुमति कौन था? सुमति कौन था? मंगोले भिक्षु, लहासा की यात्रा में लेखक का साथी। आगे बढ़ते हैं, और दिया है एक पुरोहित और उपरोक्त सभी, तो उपरोक्त सभी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो ऑप्शन बी इसका ठीक, option D sorry option D इसका सही हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बारह नंबर क्वेश्चन देखिए, तिब्बत की औरतें चाय किस में कुर्ती थी? तिब्बत की औरतें चाय किस में कुर्ती थी? चौड़ी। ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन है, बहुत कम बर्फ वाली चोटियाँ किस दिशा में थी? बहुत कम बर्फ वाली चोटियाँ किस दिशा में थी? उत्तर दिशा में थी। ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए, लेखक गलत रास्ते पर कितने मील चला गया? लेखक जो था गलत रास्ते पर कितना मील चला गया? मील डेढ़ मील चला गया था, ठीक है। तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, भीटे किस प्रकार का स्थान था? भीटे किस प्रकार का स्थान था? तो ये भीटे किस प्रकार का स्थान था? टीले के आकार का। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन है, तिब्बत की महिलाएं किस बर्तन में चाय देती थी? तिब्बत की महिलाएं किस बर्तन में चाय देती थी? ये क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट में बताना है। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बताना है। साथ ही में साथ कमेंट में ये भी बता दीजिएगा कल कितना बजे, कल सुबह में कितना बजे लाइव आया जाए, ठीक है। लाइव मतलब आपका जो भी अब वीकली टेस्ट होगा उसके लिए हम लोग लाइव में क्वेश्चन कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन हम सुबह में लेकर आएंगे, जो क्वेश्चंस रहेंगे वीकली टेस्ट में पूछे जाने वाले जो जो भी चैप्टर से आपका सिलेबस में जो जो चैप्टर है वीकली टेस्ट के लिए जिससे क्वेश्चन पूछा जाएगा वही क्वेश्चन हम सुबह में लाइव लेकर आएंगे, ठीक है। तो कितना बजे वाला टाइम में आपको लाइव के लिए आप सही है, मतलब आप सक्षम है कितना बजे के लिए, वो आप लोग को कमेंट में बता देना। साथ ही साथ मैं पोल जनरेट कर दूंगा, नहीं तो वो पोल में आप वहाँ पर ही जाकर आप अपना वोट दे दीजिएगा, ठीक है। साथ ही आपको अगर ग्रुप में ज्वाइन है तो ग्रुप में भी पोल जनरेट कर देंगे, उसमें देखेंगे सबसे ज़्यादा जो इस टाइम में वोट रहेगा और जिस समय में ज़्यादा पोल में जितना वोट रहेगा उसी में हम लोग लाइव आएंगे, ठीक है। और हम लोग कौन से क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो क्लास नाइन्थ के हम लोग जो भी क्वेश्चन मतलब वीकली टेस्ट चौदह तारीख को जो होने वाला है, चौदह तारीख को होने वाला है, उसके लिए हम लोग जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। देखते हैं आप लोग कितना वहाँ पर सही जवाब कर पाते हैं और अपने दोस्तों को भी बता दीजिएगा, ठीक है। तो वहाँ पर हम देखेंगे कितने बच्चे सही जवाब दे पाते हैं और कितने आप लोग पढ़ पा रहे हैं, ठीक है, कितना पढ़ाई कर रहे हो वो सब वहाँ पर ही पता चलेगा। तो चलिए हम लोग मिलते हैं कल के लाइव सेशन में, और तब तक आप लोग इस वीडियो को देख लीजिए, साथ में साथ शेयर कर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।